दोस्तों, लोग अक्सर छिपकली को देखते हैं जो कि एक सामान्य घटना मानी जाती है। यहाँ तक कि हमें पता है कि छिपकली को सामान्य जीव जंतु माना गया है, लेकिन जीव जंतुओं और मनुष्य के बीच प्रकृति का अपना एक अलग संबंध होता है। ये बात शायद कम ही लोग ही जानते होंगे। शास्त्रों में छिपकली को एक बेहद ही खास जीव माना जाता है। शास्त्रों में छिपकली को देखने और उससे जुड़ी गई गतिविधियों के बारे में विस्तार से जानकारी दी गई है, जिसकी जानकारी अलग-अलग आपको मालूम होती है, तो आप अपने जीवन में हर बुलंदी को पा सकते हैं। शास्त्रों में विख्यात शकुन शास्त्र के अनुसार छिपकली का विशेष समय पर दिखना, जमीन पर दिखना, शरीर पर गिरना भविष्य में होने वाली शुभ अशुभ घटनाओं की ओर इशारा करता है। इसके अलावा छिपकली का शरीर में किसी खान खास अंग पर गिरना भी भविष्य में होने वाले शुभ अशुभ घटनाओं को दर्शाता है। ये चीज़ आपने बहुत बार सुनी होगी कि दीपावली के दिन अगर छिपकली दिख जाए तो उसे माँ लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है और ऐसा माना जाता है कि इस दिन छिपकली आपके ऊपर गिर जाए तो घर में वर्षों तक के लिए सुख समृद्धि आती है। लेकिन आप शायद ही जानते होंगे कि छिपकली के एक प्रयोग के माध्यम से हम अनेकों लाभ पा सकते हैं। इसके संबंध में एक बहुत ही असरदार टोटका हम आपके लिए लेकर आए हैं। तो जानते हैं कि ये ऐसा कौन सा सरल काम है जिसको करने से हम अपनी किस्मत बदल सकते हैं और साथ ही अपने जीवन में तरक्की को पा सकते हैं और जिससे अपने जीवन की तरक्की के मार्ग खुल जाएं। आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा। दोस्तों, आपको छिपकली दिख जाए तो सरल टोटका करके अपने जीवन में धन आगमन के मार्ग खोल सकते हैं। तो जब भी आपको घर में छिपकली दिखे तो तुरंत भगवान की मूर्ति के पास रखा सिंदूर और चावल लाएं और उसे दूर से ही छिपकली के ऊपर छिड़क छिड़क दें। और कोई आपके मन में मुराद है तो आप उस मुराद को अपने मन ही मन में बोलें और कामना करें कि आपकी मुराद पूरी हो जाए। शास्त्रों में छिपकली को एक पूजनीय प्राणी माना गया है। इसके पूजन अर्चन से धन से संबंधित परेशानियां खत्म हो जाती है और आपके जीवन में कभी भी कोई भी कष्ट नहीं रहता है। लेकिन दोस्तों, छिपकली आपके जीवन में कभी भी आती है, लेकिन ऐसा नहीं है कि आपके आपने कभी भी दीवार पर छिपकली को देख लिया और आप ये उपाय करने लग जाएं, बल्कि विशेषकर संध्या काल के समय जब आप पूजा करने वाले होते हैं तो उस समय ही आपको ध्यान रखना चाहिए और ये उपाय करना चाहिए। छिपकली एक ऐसा जीव है जो देखते ही लोगों को घिन आती है। इससे डरकर या इसे भगाकर आप उतना ही नुकसान करते हैं, क्योंकि दोस्तों इसे लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है और इसकी पूजा करने से शुभ संकेत मिलते हैं। लेकिन जब दीपावली की सफाई करें या जब भी कभी आप अपने घर में सफाई कर रहे हैं होते हैं और आपके सामने मरी हुई छिपकली आ जाए तो एक यह अशुभ संकेत माना जाता है। तो आपको ध्यान रखना चाहिए कि आपके हाथों से सफाई करते हुए छिपकली या उसका बच्चा मर जाए तो तुरंत उसका संस्कार कर दें।
यानी कि ज़मीन में गड्ढा खोदकर उसको दबा देना चाहिए। इससे आप हत्या के पाप से बच जाएंगे और माता लक्ष्मी भी आपसे नाराज़ नहीं होगी। नहीं तो दोस्तों, आपके जीवन में ऐसे कष्ट आने लग जाते हैं जिसे आप अपने जीवन में सोच भी नहीं सकते कि क्या हो रहा है और क्या करने की वजह से आपके जीवन में ऐसे संकेत बार-बार आ जाते हैं। इसी तरह दोस्तों, अब बात करते हैं कि ऐसे कौन से संकेत हैं जिससे आप अपने जीवन में घटनाओं का अंदाज़ा लगा सकते हैं। दोस्तों, अगर आप खाना खा रहे होते हैं और आपको किसी छिपकली की आवाज़ सुनाई देती है तो ये बहुत ही शुभ संकेत माना जाता है। यह आपके जीवन में अचानक कोई धन प्राप्त का संकेत देता है, कोई शुभ समाचार मिलने का संकेत देता है या फिर कोई शुभ फल मिलने का संकेत हो सकता है। और अगर आपको छिपकली का कोई समागम दिख जाए तो इसका मतलब है कि आपका कोई पुराना मित्र आपसे मिलने वाला है और आपके जीवन में कोई नई संकेत मिल रहा है कि आप जो ढूंढ रहे थे, आप जिस व्यक्ति से मिलना चाहते थे कि वो व्यक्ति सामने आए और अब आपको ऐसा लगेगा कि ये कैसे हो गया, और इस प्रकार से आपके जीवन में नए संकेत दिखाई देंगे। एक ऐसी भी चीज़ है, अगर आपको सपने में छिपकली मरी हुई दिखाई देती है तो इसका मतलब है कि आपके ऊपर कोई बड़ा कष्ट आने वाला है या फिर आपको अपने जीवन में कुछ ऐसी खबर मिलने वाली है जिसका जिससे आपको पहले कोई अंदाज़ा ना हो। ये हमारे अच्छे और बुरे दोनों स्वभाव से जुड़ी हुई हैं। कहा जाता है कि अगर जाते जाते इंसान के हाथ या सर में छिपकली अचानक गिर जाए तो निकट भविष्य में मान सम्मान मिलने का संकेत है। ये भी कहा जाता है कि अगर घुटने में छिपकली गिर जाती है तो ये भी बहुत ही शुभ माना जाता है। अगर आपको खाना खाते समय छिपकली दिखाई दे तो समझ लीजिए कि आपके साथ कुछ अच्छा होने वाला है। लेकिन अगर आप खाना खा रहे होते हैं और अचानक आपके पैरों में छिपकली आ जाती है तो ये कोई बीमारी आपके जीवन में आ सकती है। माना जाता है कि अगर आपके घर में छिपकली हो और आप लोग आपस में बातें कर रहे हैं और उसी समय अगर छिपकली आवाज़ करे तो इसका मतलब है कि आप जो बातें कर रहे हैं वो सच होने वाली है। कहा यह भी गया है कि माथे पर छिपकली गिरती है, इसका मतलब है कि आपको बहुत ही जल्द धन की प्राप्ति होने वाली है। साथ ही अगर छिपकली किसी भी कीड़े या पतंगे पर झपट झपटे और आप उसे देख देख लेते हैं, आप उसके बीच में आ जाते हैं तो समझ ली लीजिए किसी धन के आगमन के साथ साथ ही धन का नुकसान होने के संकेत दिखाई दे रहे हैं। अगर ऐसा संकेत मिले तो आपको इस बात को तुरंत समझ जाना चाहिए। अगर आप अपने जीवन में किसी भी कार्य हेतु जा रहे होते हैं और उस कार्य के लिए जैसे ही आप प्रस्थान करने वाले होते हैं, बहुत ही कम ये होता है, लेकिन जब भी आप प्रस्थान करने वाले होते हैं और दो छिपकलियाँ आपके सामने लड़ती हुई दिखाई दे जाती हैं तो इसका मतलब है कि आप उस कार्य के लिए जाएंगे और उसमें सफलता आपको बहुत मुश्किल से मिलने वाली है। उसके लिए आपको काफ़ी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। आपको उस कार्य में सफलता मिले या ना मिले, इस बात के ऊपर कभी भी आपको कोई भरोसा नहीं करना चाहिए।
आपके शरीर पर छिपकली गिर जाए तो उससे भी आप कई चीज़ों का पता लगा सकते हैं। अगर छिपकली किसी के माथे पर गिरती है तो धन लाभ होता है। अगर दाहिने कान पर गिरे तो आभूषणों की प्राप्ति होती है, जबकि बाएं कान पर गिरने पर उम्र लंबी होती है। लेकिन अगर छिपकली आपके बाल में, यानी विशेषकर महिलाओं के लंबे बाल होते हैं, वैसे बालों में फंस जाती है या उस पर गिरती भी है तो संभल जाइए, इससे आपको बहुत ही बुरी खबर का संकेत मिलता है। इसलिए दोस्तों यहाँ ज़रूर ध्यान रखना चाहिए। आप अचानक अपने घर के पूजा घर में छिपकली देख लेते हैं तो वहाँ पर आपको गंगा जल का छिड़काव करना चाहिए और साथ ही आपकी, आपको एक दीपक माता लक्ष्मी का जलाकर आपकी जो भी मनोवांछित इच्छा है वो माता लक्ष्मी से मांग लेनी चाहिए। निश्चित तौर पर आपकी ये इच्छा पूरी हो जाती है और साथ ही साथ पूजा घर में ये घटना होने से आपका सारा काम भी बन जाता है। अगर आपको लगता है कि बार-बार आपको सपने में छिपकली झगड़ते हुए दिखाई देती है, आपको ऐसे सपने बार-बार आते हैं, तो इसका मतलब है कि किसी प्रकार के विवाद में आप फंसने वाले हैं और उसका पूर्ण संकेत आपको मिल रहा है। इससे आपको सावधान हो जाना चाहिए और आपको अपने जीवन में उसी तरह के अनुरूप कार्य करने चाहिए ताकि आपको अपने कार्य में असफलता हाथ ना लगे, आपको अपने कार्य में सफलता ही हाथ लगे। तो ये थे छिपकली से जुड़े शकुन शास्त्र के अनुसार कुछ ऐसे संकेत जिन्हें व्यक्ति समय से पहले देखकर संभल जाता है और अपने जीवन में तरक्की कर लेता है। लेकिन जब वो संभलता नहीं है तो उसके हाथ से कुछ गलतियां होती हैं और उसको उसका पछतावा भी करना पड़ता है। दोस्तों आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताएं और हाँ फ्रेंड्स, हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक कर लें ताकि हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए good bye and thank you for watching my video.